सब्सक्राइब कीजी हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे मैकरम के लिए टेस्ट और यूनिक डिजाइन्स के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंज वेलकुम बैक टो मैई चैनल आज मैं आपको की हैंगर का एक बहुत ही सिंपल बहुत यूनिक सा और बहुत ही कम समय में बनने वाला बिलकुल बिगनर्स के लिए है ये डिजाइन जो नए नए सीख रहे हैं उनके लिए बहुत ही बेसिक सा डिजाइन में नए जिसके उनको बनाने में असानी देएगी और देखने में भी काफी सुंदर है सिंगल कर में बनता है बहुत इजी है बहुत सुंदर है आप इसको जरूर ट्रै करिए अगर आपके मेरे वीडियो अच्छा लगे तो जरूर मेरे वीडियो को आप लाइक करें और अपनी दोस सकते हैं धाई इंच का मैंने आप गोल साड़ी लिया है पुछ पीट्स है बेल्स है और इस तरह का हूँग चाहिए इसमें हम जो की है उसको हम की चेन को इसमें हम हैंक करेंगे इस तरह से और लाइटर और सीजर तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना कि अब इसके लिए मैंने यहाँ पर टेन कोड लिया है और टेन कोड को मैंने यहाँ पर 33 मीटर में कट किया है अब सारे कोड को हम इस तरह से एटेच किया है अब हम इसके बीच का पॉइंट निकालेंगे इसका नाइन नाइन कोड छोड़के बीच का दो कड लेंगे और इसमें हम एक मोती लगा लेंगे और दोनों को हम दोनों तरफ लिभाइट करेंगे अब बीच वाले कोड के उपर हम कोड को पाइप इन करेंगे यहां पाइप इन करने में आप ध्यान रखिएगा जो मैं डिजाइन बताने जारी हूं यहां पर एक ट्विस्ट है डिजाइन का यह जो दो कॉड दीख रहा ह है आपको यह एक कॉड को तो मैंने इसमें अटेच कर दिया पाइप इन करके अब दो कॉड इसको भी हमको इसमें पाइप इन करना लेकिन उसके पहले हम यहां थोड़ा सा डिजाइन बनाएंगे इसके देखिए दाएं वाले कॉड को बाएं कॉड के उपर से हलके हाँ से अब एक कॉड बाएं तरफ निकला और एक कॉड दाएं तरफ तो दाएं वाले कॉड के उपर अब हम बाएं वाले कॉड को इस तरह से निकाल देंगे फिर से अब हम फोर टाइम्स हम कर लेंगे और फोर टाइम्स करने के बाद आप इस दोनों कॉड को हम पाइप इन कर लेंगे फिर से अब नेक्स्ट दो कॉड साथ हमें सही करेंगे एक बार लेफ्ट की तरफ अब राइट की तरफ फिर लेफ्ट की तरफ फिर राइट की तरफ फिर राइट की तरफ इसते से सिक्स टाइन्स हुआ है दो बर और कर लेते हैं लेफ्ट की तरफ इसको हम पाइपिन कर लेंगे इस पर फिर से इस दोनों कॉर्ट के साथ भी हम सेम करेंगे दिया है और फिर आप हम इसको पाइपिन कर लेंगे अब अब यहां यह दोनों कोड लेंगे यहां पर मैंने 16 टाइम्स लिया है यह दिजाइन जो देखी फ्रेंज यह इसका ख़लका सा ये गोल घूमा हुआ है यह आप देख रहे होंगे ख़लका सा यह गोल घूमा हुआ शेप में आया है अब हम सेम जैसा हमने इस तरफ डिजाइन बनाया है सेम पहले हम एक कॉर्ट को पाइपिन कर लेंगे अब उसकी आद्गे से मैंने यहाँ पर 1,2,3,4 and 5 4 times मैंने यहाँ पर यह knot लगाया था सेम ऐसे ही हम करेंगे 4 times सेम इसको हम ऐसे ही आगे बढ़ा लेते हैं यहाँ पर 2,4,6,8 times बनेगा इसमें और इस लाइन में 2,4,6,8,10,12 times और यह वाले लाइन में 2,4,6,8,10,12,14,16 16 times इस तरह से हम ऐसे ही डिजाइन यहाँ है वैसे सेम डिजाइन हम यहाँ पर बना करके तयार कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंड्स इससे मैंने दोनों तरफ इस डिजाइन को बना करके तयार करके इसमें रिंग में पाइप कॉड में पाइपिन कर लिया है अब दोनों तरफ का कॉड है फिर एक कॉड को लेंगे और सेम हम सारे कॉड को पाइपिन कर लेते हैं कॉड में यहां इस तरफ वाले कॉल्म का एक कॉड लेंगे इसके पर सारे कॉड को हम पाइपिन कर लेते हैं तो दोनों तरफ डबल पाइपिन हो गया है अब हम सेंटर का फोर कॉड लेकर के और सिंपल स्कॉयर नॉट लगाएंगे कि अब फोर को आघर को पॉसरत कर अब फेर से हम बीच वाले नॉट से दो कॉर्ड लेंगे और साइद से हम दो पर लेकर के और यहां हम एक और नॉट लगा लेते हैं इस तरह से इस लाइन में दो नॉट हो जाएगा तो देखे फ्रेंड्स इस तरह से यहां पर वन टू थ्री का नॉट लग गया है अब नेक्स लाइन में वन फोर नॉट लगेगा तो देखे फ्रेंड्स इस तरह से यहां पर वन टू थ्री फोर का नॉट लग गया है अब हम यहां पर साइट साइट दो दो का और छुटा हुआ है तो दो दो का और और हम छोड़ देंगे और यहां पर हम दो नॉट के बीच एक नॉट बनाते हुए थ्री नॉट लगा लेंगे देखे फ्रेंड्स यहां जो मैंने वन टू थ्री नॉट लगाया है तो यह बीच का नॉट है इसको हम हटा लेते हैं और यहां पर हम एक मोती लगा लेते हैं मोती लगाने के बाद हम यहां पर एक नॉट लगाएंगे और यहां तो टाइट नॉट लगाएंगे फिसके हम दो दो कोट छोड़ देंगे और यहां के हम दो नॉट लगा लेंगे अब इसके बाद प्रिंट देखे इस तरह से हां पर वन टू त्री फोर नॉट हो गया है फिर थ्री नॉट एक बिट्स लगाके फिर टू नॉट और फिर वन नॉट इस तरह से मैंने यह ब्लॉक बना करके तयार कर लिया है अब हम यहाँ पे उपर पर यह दो कॉर्ड है तो दो कॉर्ड में से नीचे का पहले नीचे का एक कॉर्ड लेंगे और इसके उपर यहाँ तक के हाफ कॉर्ड को हम पाइप इन कर रहते हैं अब उपर की कॉर्ड में आप चाहिए तो यहां मोडे सकते हैं एंधश नहीं भी लगा सकते हैं पर लगा के देख लेते हbucksाया कियसा लरता है कि उपर के कॉर्ड में मोडे लगा करके और यहां यह नीचे की कॉर्ड छोड़ दे हुए सारे को हुए पाइपन के लागा देखे फ्रेंड यहां पर दो लाइन इस तरह से टञतकता है को लिए और इसके ऊपर इधर के हाफ को पनार करके त़्यार कर लेते हैं अब फिर ते उपर वाले लाइन युद्धा में एक मोतिल लगा लेंगे और हाफ कॉर्ट को पाइप इन कर लेते हैं अब लास्ट में फ्रेंज जब दोनों कॉर्ट यहां का दोनों कॉर्ट इधर आ जाएगा तो नीचे वाले कॉर्ट के उपर उपर वाले कॉर्ट को हम पाइप इन कर लेंगे यहां पर भी सेवे सेट करेंगे उपर वाले कौड को नीचे वाले कौड के उपर यहां पर इस तरह से यह एक कॉल्यूम बन गया है यह एक ब्लॉक अब यहां नीचे कर जो दो कौड है इसमें हुट एक मोती लगा लेंगे एक मोती लगा लेंगे अब इसके बाद फर्स्ट कॉर्ट को हम ऐसा ही पाइप इन कर लेंगे जैसे हमने यहां किया था अब हम इस तरह से इस कोड को हम इस तरह से रखेंगे और यहां पर हम डिजाइन बनाएंगे यहां पर जिसे हमने यहां डिजाईन बनाया है तो यहां पर है हम इस इसस्किल को हे इसको हम एक पिल लेंगे और उसको उस-से हम इस पोजिशन पर सेट कर लें तो हम को यहां पर डिजैन मैन ऐसे में दूञा लोंगी आपको डिजैन वनाने दिक्कत होगी क्यों कि इसको मैं इस्ता से गोल गोल घुमा हुआ थ्वार बनाऊंगी तो इसके लिए अब हम सारी कॉर्ड को हम उपर निकाल लेते हैं पहले दो कॉर्ड लेंगे और दो कॉर्ड से हम एक बार उपर इस तरह का डिजाइन कंप्लीट करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स इसा से ये गोल सा घुम गया है इसने मैंने टू, फोर, सिक्स, एट ताइम्स लगाया है अब हम सेम इसमें भी तुरब और गुम आते हुए अब हम एक बार गुम आते हुए तो सेकेंड लाइन में मैंने टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, टूवल, फॉर्टिन टाइम्स डिजाइन किया है सेम ऐसे इसमें भी हम कर लेए अब हम इसमें कॉट को पाइप इन कर लेते हैं अब हम फोर्थ लाइन बना लेंगे, सेम इसी तरह से वान, टू, टू, ट्री, फोर, पाइब, सिक्स, सेवेन इसी तरह से हम यहाँ पे ट्वैंटी टू टाइम्स मूब्स लगाएंगे और इस चेन को हम कंप्लीट करके कॉट को पाइप इन कर लेंगे अब उपर कर एक कॉर्ड ले करके, सारे कॉर्ड को पाइप इन कर लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स, जैसे मैंने यहाँ पे यह डिजाइन बना करके और यह दो लाइन पाइप इन किया है, सेम वरसे ही हम यहाँ पे डिजाइन बना के और दो लाइन पाइप इन करके, इस तरह पर एडिजाइन को भी तयार कर लेंगे इस तरह से दोनों तरफ मैंने इस तरह का यह डिजाइन जैसे मैंने इधर बनाया है सेम ऐसा ही डिजाइन इधर भी मैना के मैंने कम्प्लीट कर लिया है और डबल नाइन पाइप बिन कर लिया है अब जैसा ब्लॉक यहां पर है सेम वसाई ब्लॉक हम यहां पर तयार करेंगे बन टू थ्री फोर का नॉट और फिर एक मोती तो देखिये फ्रेंज इससे मैंने यह वाला भी ब्लॉक यहां पर तो देखिये फ्रेंज इससे मैंने यह वाला भी ब्लॉक है अब फ्रेंज जैसा मैंने यह ब्लॉक बनाया है सेम ऐसा ही आप नीचे जितना चाहें इतना हाई तक आप इस डिजाइन को आपके पढ़ना सकते हैं और अब इसके बाद का नेक्स टेप होगा यह डिजाइन बना करके हमको फिर से यह डिजाइन बनाना होगा ऐसी तरह से अब इसके बाद का नेक्स टेप होगा ऐसे वाला डिजाइन फिर इसके यह डिजाइन बनेगा और यही चीज आगे तक बना करके तयार कर लेते हैं पहले तो देखिए फ्रेंज इससे मैं यहां पर वन तू थी डिजाइन बनाया है मैं इस प्रेंपर फिनिश कर रही हूँ आप चाहें तो इससे और लंबा भी बना सकते हैं अब लास्ट में हम यहां बीच में एक मोती लगा लेंगे और मोती लगा के एक नॉट लगा लेंगे हम यहां पर एक नॉट लगा लेंगे अब हम सारे कॉड को कट करेंगे एक हाइट पर एक हाइट ले ले और उसी हिसाब से हम सारे कॉड को इस तरह से कट कर लेंगे हम सारे कॉड में बेल्स लगाएंगे दो कॉड लेंगे एक साथ होला दो कॉड लेंगे बेल्स लगा डाल करके और उसको स्टिक कर लेते हैं लाइटर से इस तरह से हम पूरा कर लेंगे इसी तरह से कि पूरा बन गया है आप उपर का जो रिंग है उसको हम भाइपिं करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पे वेस्टिज में से ही मैंने खाट लिया है और उसको हम थोड़ा एक कॉर्नर को स्टिक कर लेंगे और एक बार उपर की तरफ से, रिंग के उपर से, एक बार रिंग के नीचे से, एक बार रिंग के उपर से, फिर रिंग के नीचे से, रिंग के उपर से, और रिंग के नीचे से, फिर रिंग के उपर से, इसी तरह से हम इस तरह का डिजाइन बना करके, पूरे रिंग में बना कपते हैं कि स्टिक कर लिए हैं बन कर के तैयार हो गया है अब हम इसमें जो की को होक करने वाला हो कि लगाएंगे तो यह नीचे के साइड में हम इसको हैं करें गे करेंगे इस तरह से हम रिंग को इसमें फटेंगे, आप चाहें तो और भी रिN लगा सकते हैं, इस तरह से हम ये जो मेरा की हेंगर है वो बिलकूल बनकर करके तयार है, देखिव फ्रेंज्स, इस तरह से मैंने ये की हेंगर बहुत ही सिंपल, यूनीक और बहुत कम समय में बनने वाला की hanger का एक नया सा design लेकर आई हूँ जो कि बहुत easy है बहुत सुन्दर लगता है देखने में और बहुत कम time में बन जाता है आप इसको जुरूर try करिएगा बिल्कुल basic knot से बना हुआ है बहुत easy है तो friends अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छे लगे और बनाने का तरीका पसंदा है तो जुरूर मेरे सारे वीडियो को आप like करे और अपने दोस्तों के साथ share करे और comment करना ना भूले thank you for watching me have a nice day take care and bye bye